हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to online GYAN by ANAND। तो सुबह का साढ़े आठ बज चुका है, कॉपी पेन हाथ में पकड़ दीजिएगा। चालीस उत्तराखंड Gk के सिलेबस वाइज क्वेश्चन आपके समूह आ चुके हैं साथियों। ऑफिशियल सिलेबस पर आधारित पहला पार्ट आपने नहीं देखा है, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको भी जरूर वॉच कर लें। चलिए ज़्यादा समय न खर्च करते हुए पहले प्रश्न की ओर आते हैं। किस मंदिर के आसपास बिना पूंछ वाले चूहे मिलते हैं? वह मंदिर आपको बताना है जिसके आसपास बिना पूंछ वाले चूहे मिलते हैं। चार मंदिरों के आपके नाम हैं, चलिए बताइएगा, आपके पास पाँच सेकंड का समय है। सही उत्तर है साथियों ऑप्शन नंबर ख, तुंगनाथ। तो तुंगनाथ के आसपास हमें बिना पूंछ वाले चूहे मिलते हैं, जिन्हें हम रुंडा नाम से जानते हैं। साथियों आपको बता दें तुंगनाथ के बारे में, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित हमारा यह शिव मंदिर है जिसकी ऊंचाई 3680 मीटर है। आपको पता होगा साथियों, हमारे शिव भगवान की यहाँ पे हाथ की पूजा होती है। दूसरा सवाल, विश्वविद्यालय किस जनपद में स्थित है?
हिमगिरि नभ विश्व।
दूसरा सवाल है, हिमगिरी नभ विश्वविद्यालय किस जनपद में स्थित है? पांच सेकंड आपके चल गए हैं साथियों। हिमगिरी नभ विश्वविद्यालय है हमारा देहरादून जनपद में। ऑप्शन नंबर क इसका सही उत्तर है, जो सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित है। तीसरा सवाल, उत्तराखंड मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब की गई? तीसरा सवाल है, उत्तराखंड मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब की गई? आपके पास चार ऑप्शन है, पांच सेकंड का समय है। तो उत्तराखंड मानवाधिकार आयोग की स्थापना की गई साथियों तेरह मई 2013 को। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। तो मानवाधिकार आयोग की स्थापना अपने उत्तराखंड में तेरह मई 2013 को देहरादून में की गई। चौथा सवाल, झंडी पानी फॉल किस जगह पर स्थित है? तो झंडी पानी फॉल किस जगह पर स्थित, यानी झंडी पानी जलप्रपात भी हम इसको कह सकते हैं, वह किस जगह पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके पास हैं, बताइएगा। पांच सेकंड आपके शुरू है साथियों। झंडी पानी का फॉल है मसूरी में। अगला सवाल, गिलगिट ऑफ उत्तराखंड किसे कहा जाता है? तो गिलगिट ऑफ उत्तराखंड आपको बताना है किसे कहा जाता है। चार ऑप्शन आपके पास है साथियों, समय आपका शुरू है। आराकोट, तो ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। गिलगिट ऑफ उत्तराखंड हम कहते हैं आराकोट, जो उत्तरकाशी में पड़ता है साथियों। अगला सवाल है, खेंट पर्वत किस जनपद में स्थित है? तो खेंट पर्वत आपको बताना है किस जनपद में स्थित है। चार जनपदों के नाम आपके सम्मुख है, समय की घड़ी भी चल रही है साथियों। सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर ख। तो खेंट पर्वत एक रहस्यमयी पर्वत है, जो परियों का पर्वत भी हम इसको कहते हैं साथियों। ये एक रहस्यमयी पर्वत है जो कहाँ पर है? टिहरी में जनपद में स्थित है। अगला सवाल, कड़ाई उत्सव कब मनाया जाता है? तो बताना है आपको कड़ाई उत्सव कब मनाया जाता है। चार ऑप्शन आपके सम्मुख देख रहे हैं, समय की घड़ी भी चालू है। तो कड़ाई उत्सव मनाया जाता है साथियों बद्रीनाथ धाम के जब कपाट बंद होते हैं तब वहां पर मंदिर समिति द्वारा कड़ाई उत्सव मनाया जाता है। अगला सवाल है, जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान किस जगह पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके सम्मुख है, बताना आपको जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान किस जगह पर स्थित है। चारों ऑप्शन में आपके बताना है, समय की घड़ी चल रही है। तो जड़ी बूटी शोध एवं संस्थान है हमारा गोपेश्वर चमोली में। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। अगला, गढ़वाल का साइमन पीटर कहा जाता है? तो गढ़वाल का साइमन पीटर हम किसे कहते हैं? चार ऑप्शन आपके सम्मुख है, समय की घड़ी भी चालू है। तो गढ़वाल का साइमन पीटर हम कहते हैं ख्याली रामोड़ा को। ख्याली रामोड़ा को हम गढ़वाल का साइमन पीटर कहते हैं। दसवां सवाल, उत्तराखंड की मदर टेरेसा किसे कहा जाता है? तो उत्तराखंड की मदर टेरेसा किसे कहा जाता है आपको बताना है। समय की घड़ी भी चालू है, चार ऑप्शन आपके पास है। तो मदर टेरेसा कहते हैं उत्तराखंड के हम माधुरी वर्मा को। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। ग्यारहवां सवाल, कुंभ मेले को यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में कब शामिल किया गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से। तो कुंभ मेले को यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में कब शामिल किया गया था? चार ऑप्शन आपके पास है, बताना है आपको सही उत्तर। तो कुंभ मेले को यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया था सात दिसंबर 2017 को। तो सात दिसंबर 2017 को यूनेस्को ने हमारे जो कुंभ मेला लगता है हरिद्वार में बारह वर्ष बाद, उसको यूनेस्को की सूची में शामिल किया था। अगला सवाल बारहवां, गढ़वाल का दिल्ली किस स्थान को कहा जाता है? तो गढ़वाल का दिल्ली हम किस स्थान को कहते हैं? चार ऑप्शन आपके पास है, पांच सेकंड का समय भी चालू है। गढ़वाल का दिल्ली हम कहते हैं ऑप्शन नंबर को श्रीनगर को। अगला सवाल, गढ़वाल का दिल्ली के बाद अगला है उत्तराखंड में एफ एल टू नीति का संबंध किससे है? तो उत्तराखंड में एफ एल टू नीति का संबंध आपको बताना है। तो एफ एल टू नीति आबकारी नीति से संबंधित है साथियों, आपको पता होगा। समय समय पर सरकार द्वारा इसमें परिवर्तन किया जाता है। एफ एल टू नीति शराब से संबंधित है। शराब का जो विक्रय है वो कौन कर पाएगा, क्या इसके लिए मंडी व्यवस्था लागू होगी, इस तरह के इसमें एफ एल टू नीति में प्रावधान किए गए हैं। तो एफ एल टू नीति किससे संबंधित है? शराब से संबंधित है। हिंदूज ऑफ हिमालयाज पुस्तक के लेखक कौन है? तो हिंदूज ऑफ हिमालय पुस्तक के लेखक आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास है साथियों, सही उत्तर है आपका हिंदूज ऑफ हिमालयाज पुस्तक के लेखक है डी वर्मन। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। अगला सवाल, पंच केदार में वह केदार जिसके कपाट हमेशा खुले रहते हैं। पंच केदार में वह केदार आपको बताना है जिसके कपाट बारह वर्ष खुले रहते हैं साथियों, बारह महीने खुले रहते हैं। तो पंच केदार में वह केदार है हमारा कल्पेश्वर। अगला सवाल, बाघ और घुरड़ चित्रकारी किस चित्रकार की है? तो बाघ व घुरड़ चित्रकारी किस चित्रकार की है? तीन चित्रकारों के नाम आपको बताए यहाँ पे, बताना आपको सही उत्तर है साथियों। पांच सेकंड समाप्त। बाघ और घुरड़ चित्रकारी हमारी मौलाराम की। अगला सवाल, चिरबटिया दर्रा किस जनपद में है? तो चिरबटिया दर्रा आपको बताना है किस जनपद में है। ऑप्शन नंबर ख इसका सही उत्तर है, चिरबटिया दर्रा हमारा चमोली जनपद में। लेखिका गौरा पंत शिवानी को, लेखिका गौरा पंत को शिवानी उपाधि किसने दी? अठारहवां सवाल, अच्छा सवाल है। लेखिका गौरा पंत को शिवानी उपाधि किसने दी? साथियों यहाँ पे आपके नाम दे रखे हैं, समय की घड़ी भी चालू है। तो रविंद्रनाथ टैगोर ने लेखिका गौरा पंत को शिवानी की उपाधि से नवाजा था। अगला सवाल, राज्य का सबसे छोटा नेशनल हाईवे कौन सा है? तो राज्य का सबसे छोटा नेशनल हाईवे आपको बताना है वो कौन सा है। राज्य का सबसे छोटा नेशनल हाईवे है हमारा एन एच राज्य का सबसे छोटा नेशनल हाईवे कभी आता है एन एच बहत्तर, इसका पुराना नाम था, आजकल हम इसको एन एच तीन, एन एच तीन सौ सात करके हम इसको जानते हैं। बात करें एन राज्य का सबसे बड़े नेशनल हाईवे की, तो पहले हम इसको जानते थे एन एच अट्ठावन के नाम से, बट आजकल हम इसको जानते हैं एन एच चौंतीस, एन एच सात, एन एच तीन सौ चौंतीस। तो साथ ही इसका सही उत्तर है नन ऑफ these. और सबसे छोटा जो नेशनल हाईवे हमारा उत्तराखंड का एन एच तीन सौ सात। अगला सवाल, कुली वेगार पर आधारित मधुली फिल्म किसने बनाई थी? सवाल अच्छा है, इंपॉर्टेंट है आगामी परीक्षा के दृष्टि से, बताइएगा जरूर उत्तर। तो कुली वेगार पर आधारित, कुली वेगार प्रथा से आप लोग अवगत होंगे, तो उस प्रथा पर आधारित मधुली फिल्म किसने बनाई थी? ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। 2007 में सुदर्शन शाह ने कुली वेगार प्रथा पर आधारित फिल्म यहाँ पे लोगों के सामने रखी थी। अगला सवाल, अल्मोड़ा जेल की स्थापना कब की गई? चार ऑप्शन आपके सम्मुख है, बताइएगा। अल्मोड़ा जेल की स्थापना कब की गई थी साथियों? तो अठारह सौ बहत्तर में अल्मोड़ा जेल की स्थापना की गई। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। साथियों आपको पता है इस जेल में हमारे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू भी यहाँ पे इनको भी रखा गया। जवाहरलाल नेहरू 317 दिन इस जेल में रुके 1934 से 1935 के बीच, और दूसरी बार भी रहे 1945 में। ये भी आपको रखना है कि जवाहरलाल नेहरू अल्मोड़ा जेल में कब रहे? 1934-35 में रहे 317 दिन, और दूसरी बार रहे 1945 में। इक्कीसवां सवाल, गोखले नामक आभूषण किस अंग में धारण किया जाता है? तो गोखले नामक आभूषण धारण किया जाता है किस अंग में शरीर के? चार ऑप्शन आपके पास है, समय की घड़ी भी चालू है, बताइएगा उत्तर। ऑप्शन नंबर ख, बाजू में। गोखले नामक आभूषण बाजू में पहना जाता है। अगला सवाल, देश के पहले किसान आयोग का गठन हमारे उत्तराखंड राज्य में हुआ। आपको बताना है उत्तराखंड ने देश के पहले किसान आयोग का गठन कब किया गया? तो देश का पहला किसान आयोग का गठन अपने उत्तराखंड ने किया, वो कब किया साथियों? समय की घड़ी समाप्त, 9 अक्टूबर 2016 को। तो 9 अक्टूबर 2016 को देश का पहला किसान आयोग गठित किया गया। अगला सवाल, कौन सा पौधा कैंसर इलाज के लिए फायदेमंद है? वह पौधा आपको बताना है जो कैंसर इलाज के लिए फायदेमंद है और हमारे उत्तराखंड में बहुयात रूप में मिलता है। ऑप्शन नंबर क, धुनेर। धुनेर का जो पौधा है साथियों कैंसर इलाज के लिए फायदेमंद है, जो अपने उत्तराखंड में मिलता है। काली कुमाऊं का मुसोलिनी किसे कहा जाता है? अच्छा सवाल है, काली कुमाऊं का मुसोलिनी किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन आपके पास हैं। सही उत्तर है साथियों हर्षदेव ओली। तो हर्षदेव ओली को हम काली कुमाऊं का मुसोलिनी कहते हैं। वन आंदोलनों में इनका जो नेतृत्व था उसके लिए इनको यह आ, कहा जाता है। अगला सवाल, कुमाऊं का पहला कार्यवाहक कमिश्नर कौन बना? कुमाऊं का पहला कार्यवाहक कमिश्नर के रूप में हम जानते हैं साथियों, चार ऑप्शन आपके पास है। सही उत्तर ऑप्शन नंबर ख, जॉर्ज गैबन। तो जॉर्ज गैबन को हम जानते हैं कुमाऊं का पहला कार्यवाहक कमिश्नर के रूप में।
अगला सवाल, किस कमिश्नर पर हिंदू धर्म का प्रचार का आरोप लगा था? साथियों आपको पता है तो ब्रिटिश लोग जो थे ईसाई धर्म को मानते थे, बट एक ऐसा कमिश्नर हमारे उत्तराखंड का भी था जिस पर आरोप लगा था कि वह हिंदू धर्म का प्रचार कर रहा है, तो वह कमिश्नर था हमारा कमिश्नर ट्रेल। अगला सवाल सत्ताईसवां, खस परिवार कानून पुस्तक के लेखक कौन है? तो खस परिवार कानून पुस्तक के लेखक आपको बताना है। तो खस परिवार कानून ये पुस्तक है, खस परिवार कानून, तो खस परिवार कानून पुस्तक के लेखक हैं L D Joshi. Option number ग इसका सही उत्तर है। अगला सवाल अट्ठाईसवां, राज्य में चावल का सबसे ज्यादा उत्पादक जनपद। तो राज्य में चावल का सबसे ज्यादा उत्पादन किस जनपद के द्वारा होता है आपको बताना है। सही उत्तर है साथियों ऑप्शन नंबर ख यूएस नगर। यूएस नगर जो उधम सिंह नगर राज्य का सर्वाधिक चावल उत्पादक वाला जनपद है। उनतीसवां सवाल, किस पौधे की शाखाओं का शैम्पू बनाया जाता है? तो वह कौन सा पौधा है जिसकी शाखाओं से हम शैम्पू भी बनाते हैं? चार ऑप्शन आपके पास हैं, बताना आपको सही। सही उत्तर है भीमल। तीसवां सवाल, राज्य में बांज की कितनी प्रजाति मिलती है? तो राज्य में बांज की आपको बताना है कितनी प्रजाति यहाँ पे मिलती है। तो सही उत्तर है साथियों आपको यहाँ पे राज्य में बांज की कितनी प्रजाति मिलती है? पांच प्रजाति हमें राज्य में, राज्य की यहाँ पे बांज की मिलती है। अगला सवाल है, खच्चर सेना को विकसित करने का प्रयास कब किया गया? तो खच्चर सेना को विकसित करने का जो प्रयास किया गया आपको बताना है। तो खच्चर सेना को विकसित करने का प्रयास 1800, बताइएगा उत्तर, 1822 में किया गया। ऑप्शन नंबर कौन इसका सही उत्तर। तो तो 1822 में कमिश्नर ट्रेल के द्वारा कुली बेगार प्रथा को खत्म करने का उनके द्वारा सोचा गया, क्योंकि आपको पता था साथियों बिना बेगार के, बिना पैसे के ही यहाँ के लोगों के द्वारा काम, यहाँ से, यहाँ के लोगों से काम ये ब्रिटिश लोग किया करवाया करते थे। तो खच्चर सेना इसके परिवर्तन के रूप में विकसित करने का प्रयास किसने किया था? कमिश्नर ट्रेल ने। तो आपको याद रखना है कमिश्नर ट्रेल ने यहाँ पे कुली बेगार प्रथा के स्थान पर खच्चर सेना विकसित करने का प्रयास किया था 1822 में। अगला सवाल, उत्तराखंड में प्रकाशित पहला समाचार पत्र कौन सा है? यह भी अच्छा सवाल है। उत्तराखंड में प्रकाशित पहला समाचार पत्र आपको बताना है। यदि इस केस में आपका हिंदी आए तो आपको पता होना चाहिए उत्तराखंड में प्रकाशित पहला हिंदी समाचार पत्र हमारा समय विनोद, इसके संपादक हैं जयदत्त जोशी, और कब यह प्रकाशन में आया? अठारह सौ अड़सठ में। तो यहां से दो सवाल आपके बनते हैं। उत्तराखंड में प्रकाशित पहला समाचार पत्र हमारा समय विनोद, इसके संपादक हैं जयदत्त जोशी, और कब से इसका संपादन हुआ? अठारह सौ अड़सठ। बात करें यदि आए उत्तराखंड में प्रकाशित पहला समाचार पत्र अंग्रेजी में, तो वो था हमारा अठारह सौ बयालीस में अंग्रेजी का समाचार पत्र जिसका नाम था द हिल्स, जिसके संपादक जिसने किया था जॉन मैकिनन। तो इस तरह से आपको याद रखना है, दोनों सवाल यहां से आपके बन गए।
तैतीसवां, बगोली डैम किस जनपद पर स्थित है? तो बगोली डैम आपको बताना है किस जनपद में स्थित है। साथियों बगोली जो डैम है आपको बताना है किस नदी पर, सॉरी किस नदी पर बना है। तो चार ऑप्शन आपके पास हैं। तो बगोली डैम जो है हमारा साथियों किस नदी पर है, आपको यहाँ पे चार नदियां दे रखी है, तो सही नदी है पिंडर नदी पर हमारा बगोली डैम चमोली जनपद में। पहाड़ नामक संस्था की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो पहाड़ नामक संस्था की स्थापना किसके द्वारा की गई? चार ऑप्शन आपके पास हैं। सही उत्तर है साथियों पहाड़ नामक संस्था की स्थापना शेखर पाठक के द्वारा की गई। तितलियों का संग्रहालय स्थित है, तो तितलियों का संग्रहालय कहां पर स्थित है आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास है। सही उत्तर है तितलियों का जो संग्रहालय है साथियों वह है हमारा भीमताल में। ऑप्शन नंबर क इसका सही उत्तर है। फ्रेडरिक स्मेटा ने यहां पर तितलियों के संग्रहालय की स्थापना की थी, फ्रेडरिक स्मेटा, ये भी आपको याद रखना है। छत्तीसवां, मोलाराम के पिता का नाम क्या था? तो मोलाराम के पिता का नाम आपको बताना है। तो मोलाराम के पिता का नाम क्या था साथियों? मंगतराम। ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। पहाड़ का रेगिस्तान किस क्षेत्र को कहा जाता है? पहाड़ का रेगिस्तान आपको बताना है किस क्षेत्र को कहा जाता है। साथियों ऑप्शन आपके पास चार है। सही उत्तर है आपका नीलांग घाटी को हम पहाड़ का रेगिस्तान कहते हैं साथियों, जो कहां पर है? उत्तरकाशी जनपद में है हमारा नीलांग घाटी। अगला सवाल, माझी वन फूलों की घाटी मिलती है, तो माझी वन फूलों की घाटी हमें कहाँ मिलती है, किस जनपद में मिलती है? तो फूलों की घाटी है वो तो आपको पता है चमोली में है, किंतु माझी वन फूलों की घाटी कहाँ पर है ये आपको बताना है। तो माझी वन फूलों की घाटी हमारी उत्तरकाशी जनपद में। अगला सवाल, बर्मी बुग्याल किस जनपद में स्थित है? तो बर्मी बुग्याल आपको बताना है किस जनपद में स्थित है। चार जनपदों के नाम आपके पास है। सही जनपद है आपका बर्मी बुग्याल हमारा ऑप्शन नंबर का रुद्रप्रयाग जनपद में। अंतिम सवाल इस सीरीज का, सुरेंद्र सिंह कनवासी का संबंध किस खेल से है? तो सुरेंद्र सिंह कनवासी का जो संबंध है किस खेल से आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास हैं। तो सुरेंद्र सिंह कनवासी का संबंध है हमारे नौकायन से, इनको अर्जुन पुरस्कार भी दिया गया है। तो नौकायन से सुरेंद्र सिंह कनवासी का संबंध, ऑप्शन नंबर ग इसका सही उत्तर है। साथियों आज की सीरीज के 40 प्रश्न हमारे उत्तराखंड Gk के हो गए, डिक्टो सिलेबस पर आधारित हैं। आप लोग इनको जरूर सॉल्व करें और डेली साढ़े आठ बजे हमसे जरूर मिलिएगा। तो साथियों अपने यार दोस्तों को वीडियो शेयर जरूर करें, अच्छा लगा वीडियो तो लाइक करें, नए हो चैनल पे सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, God bless you. फिर जुड़ेगा हमसे ऐसी सीरीज के साथ। God bless you.